नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के 45 लाख महिलाओं को मैया सम्मान योजना की सौगात। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने करम पर्व की पूर्व संध्या पर राज्य की महिलाओं के खाते में झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की राशि हस्तांतरित की है। बोकारो जिले के गोमिया प्रखंड के लुगुबुरु, घंटाबाड़ी, धोरोमगढ़ की भूमि से लाखों महिलाओं की खुशियों का उपहार दिया। मुख्यमंत्री ने बोकारो एवं रामगढ़ जिले के लिए करोड़ों की योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन भी किया है। लोगों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बोकारो के गोमियो प्रखंड के ललपनिया फुटबॉल मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम से 45 लाख से अधिक महिलाओं के बैंक अकाउंट में झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की दूसरी किस्त की राशि ट्रांसफर की है। इस अवसर पर झारखंड के मुख्यमंत्री ने कहा है कि जब उनकी सरकार बनी तो राज्य में कोरोना जैसी महामारी आ गई। उन्होंने कहा है कि कोरोना के दौर में हमारे पड़ोसी राज्यों में अनगिनत लोगों की मौत हो गई। स्थिति ऐसी बनी कि लोगों के शव जलाने के लिए लकड़ियाँ खत्म हो गई, उन्हें जैसे तैसे दफना दिया गया। Hemant Soren ने कहा है कि कहीं-कहीं ऐसा भी हुआ है कि कोरोना काल में मरने वाले लोगों का अंतिम संस्कार तक नहीं किया गया, नदी में शवों को बहा दिया गया। हमारी सरकार मुस्तैदी से लगी थी। झारखंड के 2500 मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों को किया जाएगा अपग्रेड। झारखंड के पच्चीस सौ इक्यावन मिनी आंगनबाड़ी केंद्र पूर्ण आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में अपग्रेड होंगे। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने शुक्रवार को प्रोजेक्ट भवन सभागार में राज्य सरकार के महिला एवं बाल विकास विभाग के पदाधिकारियों के साथ हुई बैठक में इस पर स्वीकृति प्रदान की है। बता दें, राज्य के अड़सठ सौ पचास आंगनबाड़ी केंद्रों को पहले ही अपग्रेड करने की केंद्र की स्वीकृति मिल चुकी है। केंद्रीय मंत्री ने बैठक में विभिन्न केंद्रीय योजनाओं की प्रगति की समीक्षा की। इसी क्रम में उन्होंने योजनाओं में तेजी लाने के निर्देश पदाधिकारियों को दिए हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री ने आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिका तथा सत्तर वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किए जाने की जानकारी देते हुए कहा है कि झारखंड के अधिक से अधिक लोग इसका लाभ उठा सके, इस पर पदाधिकारी कार्य करें। उग्रवादी संगठन टीएसपीसी का सक्रिय सदस्य रांची पुलिस के हत्थे चढ़ा। रांची के बुढ़मू में पुलिस ने गुरुवार रात उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के एरिया कमांडर दिवाकर गांझू दस्ते के सक्रिय सदस्य निरंजन उरांव उर्फ नीरज उरांव को गिरफ्तार कर लिया है। उमेंडा निवासी छेदी उरांव का पुत्र निरंजन उग्रवादियों के लिए खाना पहुंचाने, व्यवसायी ठेकेदारों का नंबर उग्रवादियों तक पहुंचाने, लेवी वसूलने का काम करता था। यह पूर्व में जोनल कमांडर रामेश्वर महतो उर्फ पहाड़ी जी के लिए काम करता था।
करम पर्व की पूर्व संध्या पर मोराबादी में दिखी आदिवासी संस्कृति। करम पर्व झारखंड के सबसे महत्वपूर्ण उत्सवों में एक है। भाई बहन के अटूट प्रेम का प्रतीक है। भाई की लंबी उम्र और समृद्धि की कामना के लिए बहनें करम पर्व मनाती है। बता दें, पूरे झारखंड ही नहीं बल्कि उन तमाम राज्यों में करम पर्व धूमधाम से मनाया जाता है जहां आदिवासी रहते हैं। करमा को कुर्मी समाज का त्यौहार माना जाता है, लेकिन धीरे धीरे अब अन्य आदिवासी समुदायों में भी यह लोकप्रिय हो गया है। झारखंड की राजधानी रांची की मोराबादी में करम पूर्व संध्या की परंपरा है। इस बार भी मोराबादी के दीक्षांत मंडप में करम पूर्व संध्या का आयोजन किया गया। इसमें रांची विश्वविद्यालय की छात्राओं ने लाल बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी पहनकर जमकर नृत्य किया। दुमका में मिड डे मील में छिपकली गिरने से सैंतालीस बच्चों की बिगड़ी तबीयत। दुमका जिले में मसलिया के प्लस टू उच्च विद्यालय मोहनपुर के सैंतालीस बच्चों की तबीयत मिड डे मील खाने से बिगड़ गई। छिपकली गिरने से भोजन विषाक्त हो गया था। सभी बच्चों को हादसे के बाद एंबुलेंस से अस्पताल लाया गया। इलाज के बाद सभी खतरे से बाहर हैं। कुछ बच्चों को डॉक्टर की निगरानी में रखा गया है। बता दें, इस विद्यालय में पहली से बारहवीं तक पढ़ाई होती है। मध्याह्न भोजन करने से बीमार सभी बच्चे आठवीं कक्षा तक के हैं। अभिभावक जॉन मरांडी ने बताया है कि भोजन में छिपकली गिरी थी, उसी भोजन को बच्चों के बीच परोसा गया। बच्चों ने जैसे जैसे खाना खाया उनकी तबीयत बिगड़ने लगी। छोटे छोटे बच्चों को पहले उल्टी होने लगी, कुछ बच्चे के पेट व गला में भी दर्द होने लगी। बच्चों के बीमार पड़ने की सूचना मिलते ही अभिभावक स्कूल पहुंच गए। एक अभिभावक सहदेव हांसदा ने बताया है कि रसोईया और प्रभारी प्रधानाध्यापक इसके लिए जिम्मेदार हैं। रांची में आठ जगहों पर पैंतीस रुपये किलो प्याज। केंद्रीय उपभोक्ता मामलों की सचिव निधि खरे ने कहा है कि प्याज के दाम को नियंत्रित रखने के लिए केंद्र सरकार हर संभव कोशिश कर रही है। बढ़ते हुए मूल्य पर नियंत्रण के लिए बफर स्टॉक के प्याज को सस्ती दरों पर प्याज बेचने का निर्देश दिया गया है। इसी क्रम में रांची सहित आधा दर्जन बड़े शहरों में पैंतीस रुपये प्रति किलो प्याज की बिक्री शुरू की गई है। झारखंड की राजधानी रांची में नेफेड और एनसीसीएफ की तरफ से आठ स्थल चिन्हित किए गए हैं। यहां मोबाइल वैन लगाकर रियायती दरों पर प्याज की बिक्री शुरू की गई है। झारखंड के आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को मिलने लगे अंडे। झारखंड के आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को अंडे दिए जाने लगे हैं। हेमंत सोरेन सरकार की सख्ती के बाद बच्चों की भोजन की थाली में अंडे दिखाई दे रहे हैं। बता दें, पिछले दिनों भोजन का अधिकार अभियान ने रांची के अल्बर्ट एक्का चौक पर इस बाबत विरोध प्रदर्शन भी किया था और आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को हर रोज एक अंडे देने की वकालत की थी।
वहीं भोजन का अधिकार अभियान की ओर से 10 सितंबर को रांची के अल्बर्ट एका चौक पर Jharkhand के आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को हर रोज अंडे देने की मांग की गई थी। Jharkhand सरकार ने राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में हर रोज अंडा देने का वादा किया था। इस वादे के तहत सरकार की ओर से निर्देश भी दिए गए थे। इसके बाद भी आंगनबाड़ी में बच्चों को अंडे नहीं दिए जा रहे थे। भोजन का अधिकार अभियान की माने तो कुछ आंगनबाड़ी सेविकाओं को मालूम भी नहीं कि तीन से छह साल के बच्चों को रोज अंडा देना है। गढ़वा में भाजपा का संकल्प यात्रा 21 से यूपी सीएम आएँगे गढ़वा। भारतीय जनता पार्टी के संकल्प यात्रा में 21 सितंबर को पार्टी के कई दिग्गज नेता गढ़वा पहुँचेंगे। जिले के भवनाथपुर विधानसभा क्षेत्र से इसकी शुरुआती होगी। बता दें कि गढ़वा जिले से 21 सितंबर से शुरू हो रही संकल्प यात्रा में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी इक्कीस सितंबर को भवनाथपुर विधानसभा क्षेत्र में संकल्प सभा को संबोधित करेंगे। वहीं 22 सितंबर को गढ़वा विधानसभा क्षेत्र में संकल्प यात्रा होगी। इस संकल्प यात्रा में दिल्ली से भाजपा सांसद सह भोजपुरी अभिनेता मनोज तिवारी, गोरखपुर में सांसद सह अभिनेता रवि किशन, गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे, धनबाद विधायक राज सिन्हा भी मौजूद रहेंगे। Jharkhand के 38 लाख बिजली उपभोक्ताओं का बिल माफ। मुख्यमंत्री Hemant Soren की एक और मास्टर स्ट्रोक स्कीम धरातल पर उतर गई है, वह भी मात्र पंद्रह दिनों के अंदर। बता दें, जेबीवीएनएल ने 1 अगस्त से 200 यूनिट फ्री बिजली स्कीम को लागू किया है। इसके बाद तुरंत मुख्यमंत्री Hemant Soren ने घोषणा कर दी है कि जो बिजली उपभोक्ता 200 यूनिट तक फ्री बिजली योजना का लाभ उठा रहे हैं, उनका पुराना बिजली बिल बकाया माफ किया जाएगा। 29 अगस्त की कैबिनेट में सरकार ने फैसला लिया और ऊर्जा विभाग ने 30 अगस्त को संकल्प भी जारी कर दिया। इसके बाद 12 अगस्त तक राज्य में 200 यूनिट फ्री बिजली से आच्छादित उनचालीस लाख चौवालीस हज़ार तीन सौ नवासी लाख में से अड़तीस लाख इकतालीस हज़ार आठ सौ इक्यासी लाख बिजली उपभोक्ताओं का पुराना बिजली बिल माफ कर दिया गया है। गांडे में शिक्षक के तबादले के विरोध में बच्चों ने की सड़क जाम। गांडे प्रखंड के उत्क्रमित उच्च विद्यालय फुलची के अंग्रेजी शिक्षक सिद्धार्थ चक्रवर्ती का पिछले 31 अगस्त को प्रतापपुर उच्च विद्यालय में कर दिया गया है। इससे नाराज उत्क्रमित उच्च विद्यालय फुलची के बच्चों ने शुक्रवार को स्कूल में ताला जड़ दिया और गिरिडीह धनबाद मुख्य मार्ग को बड़की टाण के पास घंटों जाम रखा। स्कूल में पढ़ रहे बच्चे लगातार इंग्लिश शिक्षक सिद्धार्थ चक्रवर्ती को वापस फुलची विद्यालय में बुलाने की मांग कर रहे थे। बच्चों के अभिभावकों ने भी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को आवेदन देकर शिक्षक वापस बुलाने की मांग की थी, लेकिन बीईओ ने उनकी एक नहीं सुनी। पिछले 9 सितंबर को विधायक कल्पना सोरेन और मुख्यमंत्री Hemant Soren को भी आवेदन देकर शिक्षक को वापस लाने की मांग की गई थी, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
पुलिसकर्मियों के भत्ते की बढ़ोतरी की मांग। राज्य में पुलिसकर्मियों की वर्दी, राशन व वाहन भत्ते में बढ़ोतरी की मांग Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से की है। मेंस एसोसिएशन के अध्यक्ष करण सिंह, महामंत्री रमेश उरांव शुक्रवार को कांके रोड स्थित सीएम आवास में मुख्यमंत्री से मिले। उन्होंने बिहार या केंद्र सरकार के तर्ज पर वर्दी, राशन व वाहन भत्ता को पुनरीक्षित करने की मांग की है। मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया है कि पुलिसकर्मियों की समस्याओं पर उनका ध्यान है, जल्द ही इन समस्याओं का निराकरण किया जाएगा। मेंस एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री को रांची पुलिस लाइन की karam puja में शामिल होने का निमंत्रण भी दिया है। पलामू में 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक कचरा मुक्त अभियान। पलामू जिला जल एवं स्वच्छता समिति की ओर से शुक्रवार को उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में समाहरणालय के सभागार में कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में स्वच्छता के प्रति शपथ दिलाकर उपायुक्त ने जिले में स्वच्छता ही सेवा कचरा मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की गई। अभियान 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक जिले के सभी प्रखंडों में चलेगा। अभियान के दौरान ठोस एवं तरल अपशिष्ट प्रबंधन के विभिन्न घटकों के लिए जन जागरूकता कार्यक्रम, गांव एवं सार्वजनिक स्थलों पर साफ सफाई, स्वच्छता कर्मियों के लिए हेल्थ चेकअप शिविर, दीवार लेखन एवं चित्रण, स्वच्छता चौपाल आदि गतिविधियों का संचालन किया जाएगा। रांची में बिरसा हरियाली रेडियो स्टेशन का शुभारंभ। राज्य के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने शुक्रवार को रांची के बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में बिरसा हरियाली रेडियो स्टेशन का शुभारंभ किया। इस मौके पर बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति एस सी दुबे और रेडियो के प्रभारी बी के झा समेत विश्वविद्यालय के कई शिक्षाविद और विद्यार्थी उपस्थित रहे। इस अवसर पर उद्घाटन समारोह का संबोधित करते हुए कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने कहा है कि विश्वविद्यालय की ओर से शुरू किए गए सामुदायिक रेडियो के माध्यम से किसानों को लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा है कि किसान कॉल सेंटर में आने वाले सवालों का जवाब यदि रेडियो के माध्यम से मिलने लगे तो यह काफ़ी अच्छा माध्यम साबित होगा। कृषि मंत्री ने कहा है कि विद्यालय में पढ़ रहे छात्र छात्राओं के वेलफेयर से जुड़ी बातों पर सरकार गंभीरतापूर्वक पहल करेगी। कृषि मंत्री ने कहा है कि जहां तक विश्वविद्यालय के शिक्षकों और शिक्षक के तार कर्मचारियों से जुड़ी समस्याओं की बात है, उन्हें हल करने का प्रयास किया जाएगा। प्रधानमंत्री 15 को Jharkhand के लाभार्थियों को पीएम आवास की पहली किस्त देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 सितंबर को Jharkhand राज्य के लाभार्थियों को पीएम आवास ग्रामीण की पहली किस्त प्रदान करेंगे। केंद्रीय ग्रामीण विकास तथा कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नई दिल्ली में यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand राज्य के लाभार्थियों को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लाभार्थियों को पहली किस्त हस्तांतरित करेंगे। उन्होंने कहा है कि रोटी, कपड़ा और मकान गरीब की बुनियादी जरूरत है। ये प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के कार्यक्रम में दो करोड़ नए सुविधा संपन्न घरों के आवंटन का शुभारंभ करेंगे।
उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में Jharkhand के लगभग बीस हजार लाभार्थियों के स्वीकृति पत्र का भी वितरण होगा। इसके अतिरिक्त पाँच करोड़ से अधिक की धनराशि सीधे लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में सिंगल क्लिक के जरिए ट्रांसफर करेंगे। अमित महतो कांग्रेस से दिया इस्तीफा, जेबीकेएसएस में शामिल। Jharkhand विधानसभा चुनाव के सामने आते ही कई पार्टियों ने नेताओं का पार्टी छोड़ने और दूसरी पार्टी में जाने का सिलसिला लगा हुआ है। हाल ही में जेबीकेएसएस के साथी संजय मेहता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। वहीं अब रामगढ़ की पूर्व विधायक ममता देवी के देवर अमित कुमार महतो ने कांग्रेस पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देकर जयराम महतो की पार्टी जेबीकेएसएस का दामन थाम लिया है। इस कार्यक्रम में जयराम महतो ने गाड़ी के छत पर खड़े होकर लोगों को संबोधित किया। इस दौरान लोग जयराम महतो के पक्ष में जमकर नारेबाजी भी कर रहे थे। जयराम महतो ने करम पर्व पर सबको बधाई दी और कहा कि करम पर्व प्रकृति और संस्कृति के प्रति आस्था और प्रेम का संदेश देता है। संताल परगना के टुकड़े टुकड़े करना चाहती है भाजपा। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने घुसपैठ पर हाई कोर्ट में केंद्र सरकार के शपथ पत्र को आधार मानते हुए भाजपा पर निशाना साधा है। पार्टी महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है, ये संताल परगना के टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं। कोर्ट की शर्तें पार्टी कार्यालय में नहीं लिखी जाए, इस पर संज्ञान लेना चाहिए। सुप्रियो ने कहा है कि हाई कोर्ट में राज्य में घुसपैठ को लेकर केस चल रहा है। गुरुवार को शपथ पत्र दायर हुआ, उसकी सुनवाई फिर मंगलवार को होगी। उसके पहले ही भाजपा का राजनीतिक बयान आ गया कि डेमोग्राफी बदल गई। उन्होंने कहा है कि संथाल में बांग्लादेशी घुसपैठिया हैं। भारत सरकार की तरफ से कहीं इस बात का जिक्र नहीं है कि बांग्लादेश से कुछ लोग संथाल परगना में आकर रह रहे हैं। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि शपथ पत्र में 2011 की जनगणना को एक आधार बनाया गया, उसमें उन्नीस सौ इकसठ को बेस लाइन माना गया, मतलब 50 साल के समय को आधार बनाया गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि तब आदिवासियों, मुस्लिमों और ईसाइयों की प्रतिशत इतनी थी, इसमें कहीं संख्या नहीं है। मासूम बेटियों का सौदा कर रहे मानव तस्कर। Jharkhand की राजधानी रांची की एक नाबालिग बेटी को मानव तस्करों ने चार लाख रुपए में राजस्थान में बेच दिया। पीड़िता जयपुर में खरीदार की पत्नी बनकर रह रही है। तस्करों और खरीदारों ने इस शादी को वैध साबित करने के लिए पीड़िता का नया आधार कार्ड बनवा लिया है, जिसमें उसकी उम्र बढ़ा दी गई। इस गंभीर अपराध का राज भी नए आधार कार्ड से ही खुला है। बता दें, सामाजिक संगठन भ्रष्टाचार मुक्ति संघ ने लड़की को सुरक्षित लाने की गुहार मुख्यमंत्री से लगाई है। पुलिस ने मामले की जांच कर कार्रवाई करने की बात कही है। रांची के सिकिदरी थाना क्षेत्र की रहने वाली चौठा बेदिया की चौदह वर्षीय बेटी को बीस माह पूर्व बकरी चराते समय अगवा कर लिया गया था।
हेमंत सरकार ने सेना की जमीन तक को नहीं छोड़ा, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Hemant Soren की सरकार राज्य का काम करने नहीं आई है, बल्कि यह सरकार कमाने आई है। यही कारण है कि बालू, पत्थर और अवैध तरीके से बेच रही है। इस सरकार ने सेना की जमीन तक को नहीं छोड़ा, गलत तरीके से कागजात तैयार कर इसे भी बेच दिया। उन्होंने ये बातें पाकुड़ में शुक्रवार को जनाक्रोश रैली में भाग लेने से पहले परिसदन में पत्रकारों को संबोधित करते हुए कही। बाबूलाल ने कहा है कि यहाँ घुसपैठ हुई है, यह सर्वविदित है। केंद्र सरकार ने न्यायालय में हल्फनामा दायर कर दिया है, अब देखना है कि न्यायालय क्या आदेश देती है। उन्होंने कहा है कि मैंने तो Hemant Soren से आग्रह किया है कि घुसपैठ पर न्यायालय को आदेश देने की जरूरत नहीं पड़े, आप स्वयं इनके खिलाफ कार्रवाई करें। उन्होंने कहा है कि राज्य में आदिवासियों की आबादी चौवालीस फीसदी से घटकर अट्ठाईस फीसदी रह गई है, यह गंभीर चिंता का विषय है। विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस एक्शन मोड में। देवघर जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से देवघर के होटल न्यू ग्रांड के सभागार में संवाद आपके साथ कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें कांग्रेस के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने कार्यकर्ताओं के साथ संवाद किया। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आधारभूत संरचना तैयार कर मूलभूत सुविधाएँ देकर सभी वर्ग को मुख्य धारा से जोड़ने का काम किया। आज उसी मार्ग को अपनाते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, नेता सोनिया गांधी तथा राहुल गांधी कांग्रेस के नीति सिद्धांतों को आगे बढ़ा रहे हैं। झारखंड में Hemant Soren के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार ने हर जाति, वर्ग व समुदाय के लिए ऐतिहासिक कार्य कर रहे हैं। राज्य सरकार के कार्यों से विपक्ष धराशायी हो गया है। पुनः सभी कार्यकर्ताओं की बदौलत राज्य में पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी। झारखंड के चार जिलों में विभाग की चेतावनी। झारखंड की राजधानी रांची समेत चार जिलों में अगले दो से तीन घंटे में गरज के साथ बारिश होगी। वज्रपात होने की भी आशंका है। मौसम विभाग की ओर से यह जानकारी दी गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने तत्कालीन मौसम चेतावनी जारी किया है। मौसम विभाग ने अभी अभी येलो अलर्ट जारी करते हुए मौसम केंद्र ने कहा है कि राजधानी रांची, उससे सटे खूंटी और लोहरदगा के अलावा संताल परगना के साहिबगंज जिले में कुछ जगहों पर अगले दो से तीन घंटे में हल्के दर्जे की मेघ गर्जन तथा वज्रपात के साथ वर्षा होने की प्रबल संभावना है। मौसम को देखते हुए लोगों से अपील की गई है कि वे सतर्क और सावधान रहे। कहा है कि मौसम खराब हो तो सुरक्षित जगह पर शरण ले ले, पेड़ के नीचे बिल्कुल न रहे, बिजली के खंभे से भी दूर रहे। किसानों से कहा गया है कि वे खेतों में न जाए, मौसम के सामान्य होने की प्रतीक्षा करें। डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा, जनता के हित में लेते रहेंगे फैसला। मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी ने ग्रामीण विकास विभाग के सचिव व जेएसएलपीएस के मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी के साथ एक बैठक की। इस अवसर पर आईपीआरपी बीएपी कैडर संघ के प्रतिनिधियों के साथ वार्ता की गई। इस वार्ता में कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर सहमति बनी है, जिसमें दैनिक मानदेय में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि, आईपीआरपी बीएपी कैडरों के दैनिक मानदेय में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि शामिल है, जिससे कि कर्मचारियों को सीधा लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा है कि हड़ताल के दौरान पाँच दिनों का मानदेय नहीं काटा जाएगा। अन्य राज्यों की नीतियों की तुलनात्मक समीक्षा में संघ की मांगों पर सम्यक विचार के लिए अन्य राज्यों में कैडर की नीतियां मंगवाई जाएगी और तुलनात्मक समीक्षा के बाद विभाग को प्रतिवेदन प्रस्तुत किया जाएगा। बीस हजार नए स्वयं सहायता समूहों का गठन आगामी दो महीने में किया जाएगा। धन्यवाद।